आज हम मौजूद है Uttarakhand की राजधानी के मशहूर पार्क गांधी पार्क में, जहां हम लोगों की राय जानेंगे, क्योंकि अब Uttarakhand में चुनाव की डेट फिक्स हो चुकी है। 14 फरवरी को यहाँ पर Uttarakhand में चुनाव का आयोजन होने वाला है और इसको लेकर काफ़ी सारी अनबन अभी भी लोगों में बनी हुई है। आचार संहिता लागू होने के बाद लोगों का क्या मानना है, क्योंकि अब सभी पार्टियों की लड़ाई सिर्फ ग्राउंड पर नहीं, अब डिजिटल माध्यम से होने वाली है, वर्चुअल माध्यम से होने वाली है। और ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि अब डिजिटल ये जो नया खेल होगा वो किस तरीके से खेला जाएगा, किस तरीके से इस पार्ट सभी पार्टियां इस चीज़ पर अपना चुनावी हथकंडा अपनाएंगी। और इस चीज़ को लेकर आज हम लोगों से उनकी राय जानेंगे कि कैसे वो डिजिटल लड़ाई को देखते हैं और कैसे वो वर्चुअल माध्यम से अब पार्टियों को सपोर्ट करेंगे। इसी के साथ अब चलते हैं, लोगों से जानते हैं और ये भी जानेंगे आखिरी में कि सीएम कौन होगा, धामी जी, हरीश रावत या फिर कर्नल अजय कोठियाल, जो Uttarakhand में तीसरे विकल्प के रूप में सामने आए हैं। तो चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं जनता क्या सोचती है। चलिए जानते हैं अब लोगों से कि क्या है उनकी राय इस चुनाव को लेकर। 2022 विधानसभा चुनाव की डेट फिक्स हो चुकी है, Uttarakhand में आचार संहिता भी लग चुकी है। इसके बाद अब सभी दलों की डिजिटल लड़ाई होने वाली है, इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, सब तो अपने अपने तरफ से कर ही रहे हैं, लेकिन जनता तो मन मूड बना चुकी है। हमें क्या करना है वो हम मूड बना चुके हैं और हम अपने दिल से जानते हैं, सब मूड बना चुके हैं, चाहे आप रैलियाँ करो या मत करो। हाँ, लेकिन होगा तो वही जो प्रभु की इच्छा होगी।
तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अब जो डिजिटल माध्यम से लड़ाई हो रही है, वर्चुअल माध्यम से लड़ाई हो रही है, इस चीज पर आप कैसे सहयोग देंगे और आपको क्या लगता है कि कैसे सभी पार्टियां अपना प्रभाव बना पाएंगे आप पर?
वैसे ही जो जो ऑनलाइन होता है, जैसे जैसे भी जो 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 कर रहे हैं, और होनी भी चाहिए। जो आचार संहिता लगी है, जो कोरोना वोरोना के जो भी ये चल रहा है, आजकल का मौसम चल रहा है, ऐसे में ये होना चाहिए। और मेरे समझ से ये बिल्कुल सही तरीका है और ऐसे ही होना चाहिए मैम।
तो जिस तरीके से चुनावी रैलियां बंद हो चुकी हैं अब आचार संहिता के बाद, तो इसके बाद क्या लगता है आपको कोरोना संक्रमण में रुकावट आएगी, थाम लगेगी नहीं?
हाँ, लगनी चाहिए मैम, लगनी चाहिए और सोच भी रहा हूँ और लगेगी मैम। जब रैलियाँ नहीं होगी, जब आदमी, जब पब्लिक इकट्ठा नहीं होगा तो जो है वो लगेगी सर।
यही सवाल मैं आपसे भी करना चाहूंगी कि चुनावी रैलियां अब बंद हो चुकी हैं कहीं ना कहीं, और इस चीज को लेकर आप क्या नजरिया रखते हैं कि अब कोरोना में रोकथाम लगेगी या फिर फिर Uttarakhand में संक्रमण का खतरा बढ़ेगा?
नहीं नहीं, रैलियां रुकने से तो ऑब्वियसली है कि वो रोकथाम लगेगी, बट जो आप जो ये कह रहे हैं कि जो ये डिजिटल मीडियम से जो हो रहा है वो तो ऑलरेडी हो ही रहा है। पहले से भी हम लोग सारे के सारे इसी पर लड़ रहे हैं। पहले से ही हमारे जो जो सरकार ऑलरेडी सरकार है वो सब डिजिटलाइज ही प्रचार प्रसार हो रहा है, डिजिटल ही सारे कमेंट्स आ रहे हैं, डिजिटली किसी को भड़काया जा रहा है, डिजिटली सब कुछ हो रहा है। तो एक माध्यम पहले से ही चल ही रहा था, उसको अब यह होने से अब उसी पर हो गई लड़ाई, क्या दिक्कत है इसमें? कोई दिक्कत
नेताओं की बयानबाजी, हेट्रेड जो फैलाई जा रही है डिजिटल माध्यम से, उस पर रोकथाम लगनी चाहिए या नहीं?
लगनी चाहिए, परंतु ये तो हमारा बहुत पहले से ही आप देख रहे हैं कि ये डिजिटल मीडिया ही सारा चीज़ खेल कर रहा है। किसी पार्टी को जिताने का सारा खेल डिजिटल मीडिया ही कर रहा है। वो आपको दिखेगा डिजिटल में कुछ और जो दिख वास्तविक से दूर है डिजिटल, परंतु जो दिखता है वही हम लोग जानते हैं, तो इस पर रोक लगनी चाहिए। परंतु फिलहाल जो है उसमें और बढ़ावा मिल गया डिजिटल मीडिया को, नहीं तो रैली जो हमारे आमने सामने की जो होती है संपर्क वो ज़्यादा बेटर होता है। डिजिटल का तो है कि आप मतलब हम लोग क्या कहते हैं वो मतलब एक अंदाज़ा भी नहीं है, बस जो एक चल हवा चली तो उसी सब बह गए उसमें। ये मेरा अपना मानना है।
और यही सवाल मैं आपसे भी यही करना चाहूँगी कि किस तरीके से आप इस नज़रिए को देखते हैं कि डिजिटल माध्यम से जो अभी हेट्रेड फैलाया जा रहा है, सरकारों की बयानबाजी, पुराने पुराने जो गड़े मुर्दे हैं सरकारों के उखड़ उखड़ कर सामने आ रहे हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो क्या कहते हैं, आम चुनाव है, ये तो चुनाव में तो ऐसे होते ही हैं, लेकिन अभी जो जितना अभी नीचे स्तर तक जो जिसे हम अपनी भाषा में लैंग्वेज में कहते हैं गिर जाना, ये उस तरह की जो है ये भड़काऊ भाषण हो रहे हैं, जो भी इत्यादि जो भी कुछ हो रहे हैं, वो अब राजनीति पहले ऐसी रही नहीं मैडम, जो थी पहले जो चीज़ था वो अब नहीं रही, इसलिए जो ठीक हो रहा है ठीक हो रहा है, हम कर भी क्या सकते हैं।
अब मेरा आखिरी सवाल आपसे यही रहेगा कि इस बार सीएम का चेहरा कौन होगा, पुष्कर सिंह धामी, हरीश रावत या फिर कर्नल अजय कोठियाल?
देखिए, कर्नल अजय कोठियाल का अभी जो है बहुत दूर मील की पत्थर है, बहुत दूर की बात है। अजय कोठियाल निसंग जो आ जाएंगे, वैसे इनकी संभावना बहुत कम है। सबसे प्रबल दावेदार में BJP है साहब, सबसे प्रबल में BJP है। BJP जो हाईकमान क्या चूज करती है वो BJP जाने, लेकिन पुष्कर सिंह धामी भी नहीं आएंगे, होगा BJP का ही चेहरा, लेकिन कोई और होगा साहब।
तो यही सवाल मैं आपसे भी करती हूँ कि इस बार सीएम का चेहरा आप किसे देखना चाहेंगे, हरीश रावत, धामी जी या फिर कर्नल अजय कोठियाल, आम आदमी पार्टी?
देखिए, जैसे आप डिजिटल जो हो रहा है तो हमारे BJP का जो ये है डिजिटल का पहले से ही उनका माहौल अच्छा है, वो डिजिटली एक्सपर्ट आदमी है। इस व्यू से चेहरा तो BJP का ही रहना है, जो अभी है पुष्कर धामी जी, वही मेरे ख्याल से वही रहेंगे बस। और ठीक है, बस इतना ही।
तो ये था इनका मानना और अब और लोगों से बातचीत करते हैं कि क्या है उनका जानना राय। अब इनसे जानते हैं कि वर्चुअल लड़ाई को आप इस वक्त किस नज़रिए से देखते हैं?
एक्चुअली मैं देखो Uttarakhand में रह रहे हैं इतने साल से, अब जैसे हम सीएम कहते हैं कि मतलब मैं जॉब के रिगार्डिंग बात कर सकता हूँ, जो मैं जानता हूँ। सर कमेंट तो मैम सभी करते हैं हर साल कि हम ये जॉब लाएंगे, गवर्नमेंट लाएंगे, ऐसे रिगार्डिंग करेंगे, बच्चों को प्लेसमेंट होता ही नहीं है। ठीक है, मैं कोई BJP से इंटरेस्ट नहीं, नहीं I am not interest parties कोई भी। तो मेरा तो ये है कि देखो आप कमेंट करो तो ऐसा करो कि सबको कुछ ना कुछ मिले। अब मैं हिमाचल जॉब करता था, वहाँ की गवर्नमेंट हमसे कम से कम नहीं आजकल बीस साल आगे है, वो भी एक हिल एरिया है, हिल स्टेट है, ठीक है। उन वो क्या करते हैं सर, अगर गवर्नमेंट नहीं तो प्राइवेट तो दे रहे हैं ना बच्चे को। यहाँ कोई मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं है, कुछ ऐसी चीज़ें नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, सब पलायन करते हैं, दिल्ली चले गए, कहीं और स्टेट में चले गए। ऐसा क्यों होता है? पर मेरा क्वेश्चन ये है, वोट तो हम सभी डालेंगे, हर बारी डाल देते हैं, बट ये है कि मैं जानता हूँ कि अगर आप पहले यहाँ के बच्चों को कुछ करके दीजिए। मेरा सबसे ज़्यादा तो इशू यही है, किसी भी सरकार से जो भी आती है अपना एक ही मुद्दा दिखाती है कि मैं रोज़गार दूंगी, रोज़गार दूंगी, पर रोज़गार नहीं मिलता है। सबसे बड़ा, आप तो अभी स्टेट यहाँ कैपिटल में बैठे हैं, आप पहाड़ में जाओ ना, पहाड़ में जाओ, वहाँ पता लगता है असली हाल क्या होता है लोगों के साथ आज। और जो हम पहाड़ के लोग होते हैं, हमें पता है कि हमारे साथ क्या मिल रहा है, हमें क्या नहीं मिल रहा लाइफ में।
चलिए इनसे जानते हैं कि डिजिटल माध्यम से अब जो लड़ाई होने वाली है आचार संहिता के बाद, उसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
मैम, इसमें ये है कि डिजिटल माध्यम, आचार संहिता लगने के बावजूद अब डिजिटल माध्यम से लोग अब अपना प्रचार करेंगे, अब अपने पार्टी का प्रचार करेंगे, जिसमें अब अपने पार्टी के लिए हर कार्यकर्ता प्रचार करेगा। और डिजिटल माध्यम से हमारे प्रदेश देश में जो कोरोना महामारी फैल रही है उसमें रोक लग सकती है अगर डिजिटल रैलियां ना निकले तो। आचार संहिता का उल्लंघन ना करते हुए, रैलियां ना करते हुए डिजिटल माध्यम से प्रचार करें तो कोरोना महामारी पर रोक लग सकती है।
और इसी के साथ मैं आपसे एक और सवाल करना चाहूँगी कि Uttarakhand में जो अभी मुख्य समस्याएं हो रखी हैं, कोरोना महामारी लगातार बढ़ रही है, ऊपर से चुनावी रैलियों का लगातार होना, अब उस पर कहीं ना कहीं रोकथाम लग चुकी है, इस पर आप क्या कहेंगे कि अब जिंदगी में क्या फ़र्क महसूस होगा?
इसमें ये फ़र्क होगा कि आने वाले समय में डिजिटल हो जाएगा तो ये रैलियाँ रूलियाँ नहीं निकलेगी तो कोरोना से छुटकारा मिल सकता है। बाकी सरकार भी अब कुछ नहीं है क्योंकि आचार संहिता लग चुकी है, सरकार के हाथ में कोई अब कुछ ऐसा बचा नहीं है।
तो आपके हिसाब से अब की बार सीएम के चेहरे में कौन होगा? धामी, पुष्कर सिंह धामी, हरीश रावत या फिर तीसरा विकल्प जो Uttarakhand के लिए उभर कर आया है, कर्नल अजय कोठियाल?
इसमें सीएम के रूप में मैं ये कहना चाहूँगा कि लास्ट टाइम पे जो पुष्कर सिंह धामी ने अच्छे काम किए हैं तो पुष्कर सिंह धामी आने वाले सीएम होंगे Uttarakhand के।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। और यही हर किसी का मानना है कि शायद पुष्कर सिंह धामी हो सकते हैं, हरीश रावत हो सकते हैं और कर्नल अजय कोठियाल भी कहीं ना कहीं इस विकल्प में अभी भी मौजूद है। तो और लोगों से जानते हैं कि क्या है उनकी राय।
चलिए अब और लोगों से भी जानते हैं कि किस तरीके का माहौल अब इस वक्त बना हुआ है। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि 2022 विधानसभा चुनाव जिस तरीके से नज़दीक है और आचार संहिता लागू हो चुकी है और इसके बाद जो है सभी चुनावी रैलियों में रोकथाम लग चुकी है, इसके बाद आप क्या कहेंगे कि क्योंकि अब लड़ाई जो है वो डिजिटल हो चुकी है?
मैम देखा जाए तो एक तरह से अच्छा भी है, क्योंकि सिंस जैसा माहौल चल रहा है कोरोना का और जो नए नए वायरस आ रहे हैं जिससे सब जो सबके लिए फैटल है, और कुछ लोग अभी भी दो साल का लॉकडाउन होने के बावजूद भी वो उस बीमारी की किसी को सीरियसली नहीं ले रहे हैं, तो बेटर है। और सबसे अच्छा मुझे ये बात लगी है, मतलब मैं कहूँगी जैसे रैलियाँ होती थी, भीड़ आती है तो लोगों को ना आप जैसे जो निचले तबके के लोग हैं उनको आप लालच दे के रैलियों में भीड़ इकट्ठी करते थे, वो इस बार शायद नहीं हो पाएगा। तो लोगों को एक आ, मतलब जैसे कहते हैं अपने माइंड से सोचेंगे कि हाँ किसने क्या किया, ना कि किसी प्रलोभन में आके।
तो यही सवाल मैं आपसे भी करना चाहूँगी क्योंकि अब डिजिटल लड़ाई चालू हो चुकी है, इस तरीके इस चीज़ को आप किस नज़रिए से देखती हैं?
ये बहुत बढ़िया है। अब वर्चुअल मीटिंग होगी, सभी तो वर्चुअल मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते। हाँ, कुछ नेता लोग जाके डोर टू डोर अब जूते घिसो ना, अपनी टांगे चलाओ ना ग्यारह नंबर की बस पे, जो घर में बैठ के आराम से रैलियां करवाते थे, इकट्ठे करके ले आते थे, भाई चलो हम चलो भीड़ इकट्ठी करो।
जैसे कि हमने लोगों से बातचीत की और ये जानने की कोशिश करी कि डिजिटल माध्यम से जो जंग छिड़ चुकी है, जो हड़कंप मच चुका है इस वक्त सियासी हवाओं में, उसको जो नज़रिया है वो किस तरीके से होगा, इस चीज़ पर लोगों ने अपनी राय रखी है कि पहले भी डिजिटल होना चाहिए था और अब भी डिजिटल ही चले तो बेहतर होगा, क्योंकि कोरोना महामारी अपने पैर Uttarakhand में लगभग पसार चुकी है और लगातार बढ़ते संक्रमण के बीच जो इस वक्त माहौल बना हुआ है वो कहीं ना कहीं खतरे से भरा है। इसलिए आचार संहिता कहीं ना कहीं एक तरह से सही है और सभी चीज़ डिजिटल हो जाएगी तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। और इसके बाद सीएम के चेहरा जो होगा उस पर भी बड़ा सवाल खड़ा हुआ है कि कई लोगों का मानना है कि सीएम के चेहरे में धामी जी जो अभी सबसे आगे रेस में नजर आ रहे हैं, उसके बाद कहीं ना कहीं हरीश रावत के भी चांसेस हैं। पर लेकिन कर्नल अजय कोठियाल जो Uttarakhand में तीसरे विकल्प के रूप में सामने आए हैं, उनको भी लोगों ने मद्देनजर रखा है और ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि इस बार धामी या फिर हरीश रावत और या फिर कर्नल अजय कोठियाल, कौन होगा इन तीनों में से सीएम का चेहरा या फिर कोई चौथा। इस चीज के लिए और भी आगे आज बातचीत करेंगे और भी लोगों से हमने जानेंगे और भी आगे सारी कई सारी बातें होंगी। तब तक के लिए बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।